नमसकार दोस्तों आपको अपने चेनल सक्सिस प्लेस में इस बिजिए हम बात करेंगे कब हमारे मार्केट में गिरावट हो सकती है, कैसे पता करेंगे कि मार्केट में गिरावट होने बाली है, जैसे आप बहुत सारे मेजर कारंद देखते है कि करोरणा वारिरस 살ине से low battery है यह आप global index देख सकते हैं global index में अगर गिरावट आती है तो हमारे market में भी correction हो सकता है लेकिन यहाप हम बात करेंगे कैसे आप simple technical analysis जो है moving average से कैसे पता कर सकते हैं कि market में correction आने बाला है एक बड़ा correction यहाँ से हो सकता है तो ही भी certain रूप से निश्चित रूप से नहीं बाता सकता है कि गिरावट कितना बड़ा होगा क्या होगा या market उपर कहां तक जाएगा तेकिन निफ्टी जो हमारा 50,000 आ चुक सकता है कि 25,000 भी जा सकता है तब हुश्चारी rumors है जो bull market है यह bull market एक बहुत बड़ा bull market था एक बहुत बड़ी bull rally थी और यह bull rally कब over होगा यह कुई नहीं कर सकता लेकिन technical chart के माध्यम से आप आसानी से देख सकते हैं कि bull market के rally कब खतम होगी तो उसको simple moving average से आप जान सकते हैं सपोर्ट लेना शुरू कर दिया market यहां पर आप देखेंगे अब जो हम यहां से trend line खिछते हैं तो देखेंगे अब यह trend line पर support लेने लगा है market यहां से लगभग देख एक बार फिर गिरावट आया था यह इस बिच में यहां पर correction आया था तो यहां पर इस से पहले support लिया यहां पर एक थोड़ा सा बड़ा correction आया तो यहां से support लेके market उपर गया market इस trend line को break करता है यह जो नीचे वाला trend line है तो हम खेंगे एक major correction आने वाला है क्योंकि जो simple moving average है जब यह weekly chart पर plenty moving average को break कर देता है तो हम कहते हैं कि market में एक बड़ा correction हो सकता है कई सारे नियम है पहले यह एक बड़ा correction हाने वाला है इस trend line को break करता है और यह moving average जो 20 day का moving average है 2TEMA इसके नीचे trade करना सुगाता है market तो एक बड़ा मतल हम बोल सकते हैं यहां से गिरावट हो सकते है market में तो price action से भी जानेंगे price action में जो पिछला low है उसको break करें 10 line है उसको break करें और जो moving average है उसके अनुसार break करें या RSI के माध्यम से आप समसकते हैं जब RSI हमारा 60 के नीचे आजाए weekly chart पर weekly chart पर 60 के नीचे आजाए RSI तो समझे एक बड़ा correction आने बाला है वो correction केतना लंबा जाएगा यह तो कोई नहीं बता सकता मतलब उसको फिर से हम यहीं कहेंगे अगर वो daily chart पर 20 day के EMA के उपर trade करना शुरू कर देता है तो मतलब daily EMA को तो समझे वहापा correction पूरा हो गया तर्मों भी average के मार्थेम से simple लूप से हम trend को समझते है कि trend हमारा क्या है up trend है या down trend है अभी यह जो correction है यह चोटा मोटा correction है इस correction सो कोई बड़ा प्रभाव नहीं परने वाला है तो अभी यह correction एक मामली correction है लेकिन यहाँ पर divergence तो weekly chart पर दिख रहा है divergence का मतलब होता है कि हमारा जो momentum है वो momentum कमजोर हो चुका है जो nifty जिस तेजी से उपर जा रहा था वो तेजी जो है उपर जाने का वो weak हो चुका है तो weak हो गया तो इसका मतलब यह नहीं कि market उपर नहीं करेगा market नीचे trade करेगा उसे तरह से आप sensex में भी रेक्सक्राइब चलना है जिस तरह से निफ्टी चलना है और सेम उसी रूप से sensex भी चलना है sensex भी यहाँ पर trend बनाया है नया trend में देख सकते हैं आप यह जो support ले रहा है यह trend बनाया है तो निफ्टी और sensex दोनों इस स कर एक्षन आ चुका है अगर हम बेंक निफ्टी की बाता कर सब्सक्राइम बीकाशन UP गया और बैंक निफ्टी ही निफ्टी को इतना ऊपर तक ले आया तो जो बैंक निफ्टी है वो अभी काफी स्ट्रॉंग चल दा है तो अगर बैंक निफ्टी का अकेलिये कर्ट्यूबिशन जो है लगबग 15 से 20 परसंट के आसपास है बैंक और फाइनेसर सेक्टर दोनों को मिला दे तो 22 परसंट से अधिक है तो यहाँ पा बड़ा क्रेक्शन होगा अगर बैंक निफ्टी गेता है तो यह निफ्टी को भी गिराएगा तो सबसे सिंपल है के मुविंग एवरेज पर सपोर्ट ले रहा है अगर यह 20 डे के मुविंग एवरेज से यहां नीचे डेली चार्ट पर मतलब ट्रेड करना सुख करता है तो हम मानें कि कि जो ट्रेंड में मतलब गिरावट वाला ट्रेंड है उसकी सुरुवात हो रही है लेकिन इसका मतलब यह नहीं हुआ कि अगर यह 20 डे की यह में को ब्रेक कर देता है डेली चार्ट पर तो यह बड़ा क्रेक्शन होगा या बड़ा गिरावट होगा बड़ा गिरावट तब होता है जब वीकली चार्ट पर यह 20 डे की मुविंग एवरेज को ब्रेक करे या पिछला जो अपना उसको ब्रेक करें वीकली चार्ट पर तो इसको हमेसे आपको ध्यान में रखना है डेली चार्ट पर ये 20 डे के ही में को अभी सपोर्ट ले रहा है और गर इसके नीचे ट्रेट करना सुरू करता है तो यहां पर माना जाएगा कि एक जो करेक्शन है उसकी सुरुआत हो चुकि बेंक निफ्टी में देख लिए ये अभी 20 डे के एमे के आसपास आया भी नहीं है मतलब बेंक निफ्टी काफी बुलिस है अभी तो अभी ये 20 डे के एमे के आसपास भी नहीं आया है तो मतलब अभी बेंक निफ्टी अभी भी बुलिस है अगर यहां से ये नीचे की है वो शुरुआत होच कि अब एक रेक्षन बड़ा होगा या छोटा होगा बड़ा गिरावट हो सकती है तो बड़ा गिरावट तभी होगा जब वीकली चार्ट पर ये 20 डे के में को ब्रेक करें तो सिंपल मुविंग एबरेज के मारे इस तरह से हम मार्केट के डायक्षन और टू हंडेड तो समजिए मार्केट वहां साइडवेज है और वहां से मार्केट अपना जो पहले का डैक्षन था उस डैक्षन को चेंज भी कर सकता है या continue भी कर सकता है तो यह सिंपल स्टेजी मैंने आपको इस्टॉक में भी बताया है कि यह सारी मुविंग एवरेज जो हमारा फिप्टी हंडेड टू हंडेड इसके नीचे मजब इस्टॉक ट्रेड करना सुरू कर दित समझे स्टॉक का की सस्ते मेलेशन में मिल होगा छोटा होगा उसको पता करने का अगर यह वीडियो हैल्फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर की देगा और जो हमारा सिच्वेशन है चारो और उस पर हमेशा ध्यान रखिए क्योंकि जो हमारा इक और में अगर उसकी हालत खराब होती है क्रोना बार लगाधार केसिस बढ़ते हैं तो निसीत है मार्किट में बड़ा करेक्शन हो सकता है यह अगर सिच्वेशन सही हो जाता है तो सिच्वेशन कुछ भी हो सकता है कुछ भी सर्टेन नहीं है तो सिपल तरीक आपको हमने बताया मुवीं एवडेज को लगाईए और अपने मार आपनी स्टोक मार्केट में अपना ट्रेडिंग और डिमेट अकाउंट ओपेन नहीं किया है तो आप जिरोधा के साथ ओपेन करते हैं अगर आपको ट्रेडिंग करना है तो एंजल ब्रोकिंग सबसे बहतरी प्लेटपाम है काफी अच्छा मार्जिन देता है आप हमारे लि आपको कोई फी ब्रोक्रिस पे नहीं करना पड़ता है और इंटाडे में सिर्फ 20 रूपेज पर ट्रेड आपको चार्ज लगेगा